दमस्तान उप्रमीन आउतिकाले जज्जमेंट डे काना टक माटे किमके बस्तो 24 विदान सबाब धग पर जे 10 तारीके मद्दान यो जायू ते बाद एक्जीट पोल आभिया परन्तु एक्जेट पोल्स आउतिकाल थी शरू थे यह से आँठवा गया थी सतत मैरेथोन कवरे जी एस टीवी पर पर जुआ मर्शे पर अहीं एक परमपरा रही शे आप परमपरा शू टूट शे के सरकार रिपीट न थवानी चला 38 वर्शों मा बि परिस्ति सर जाए तो पिक्चर कई तरब जाए शुकानाटक नी जनता है नक्की करी राखी उखें के 2008 माजे राज्किया ड्रामा जुआ मर्यों विदान सभा सुदी लई जता लई जता तारा सब्योंने पन विश्वास मत माटे जारे लई जबाया फ्लोर टेस्ट माटे ल तो आज़के ड्रामा कानाटक नी जनता जोई चुकी शे जोश्वास पनाटक नी जनता है मन बनावी उखे के जेने पन आपे प्रपर मेंडेट आपे बहु मती आपने अथवा तो जो आकडानी रमत मा थोड़ा आखडा खुटी आग तो पसी कानाटक नूनाटक पांच व कि मैं सरकार मा आवश हूँ, पन आवति काले, the judgment day, अने judgment day नी पूरवसंद द्याए, त्रण खास महमान आपनी साथे डिबेट मा जोडा शे, स्रमान गर्ग आपनी साथे जोडा शे, हिमान शुबय भायानी आपनी साथे जोडा शे, अने मैयूर भाय परिक आपनी साथे कार के बारे में सुप्रीम कोट का भी जज्मेंट आया दिल्ली के लिए कि केजरिवाल सर्वे सर्वा जो एलजी का विवाद काफी सालों से है जजों का भी कुछ चल रहा है इन सब के बीश में कल सब की नजरे कानाटक आपर होगी क्या ये मानले कि कानाटक की जन्ता ने पॉलिटिकल ड्रामा काफी दिनों तक चलता है और बाद में सरकार बनती है तूटती है फिर से कोई और सरकार बनती है क्या यही अंदेशा कानाटक में इस बार होगा या इस बार एक्जीट पोल के आसपास ही कुछ अनुमान निकलता हुआ दिख रहा है कि अबर किसी को मैजर हो की तो फिए पॉलिटिकल ड्रामा कार बनती है फिर से कोई होगा अनुमान निकलता हुआ दिखे परिम भाई यह बार जो को अबी आज करका जो बोल अपिंग है वो तो थोड़ा सा चुंकाने वाला है कि परिशान करने वाला कि आप अगर ओपीनियन पोल को देखें उसमें आठ में से छे ओपीनियन पोल ने कंगरस को काफी लीड दिया है अबी आज करका जो बोल इंग है और विकरो है तो बांस बेग हो रहा है आपका ओरियो शायद जो एक्जिट पोल है यह बता रहे हैं कि इसमें कम हो गए चार जो एक्जिट पोल हैं पांच जो हैं वो थोड़ा सा बता रहे हैं कांगरेस को लीड में पर बीजेपी को भी काफी आगे बता रहे हैं यह बड़ा अश्चरी है कि जो एक्जिट पोल पहले या अभी एक्जिट पोल जो बता रहे थे कि इंडिया टुडे का जो एक्जिट पोल था एक्सिस माएं इंडिया का 122 से 140 सीटे कांग्रेस को मिल रही थी और 62 से 80 जो है भाज़त को मिल रही थी वैसे इंडिया टीवी सी एनेक्स में 110 से 120 सीटे एक्जिट पोल में मिल रही थी आप अगर एक्जिट पोल को देखें और ओपिनियन पोल को देखें और आज जो चर्चा चल रही है उसको अगर देखें तो दो तिन चीज़ें नजर में आती है मतलब देसे कि आज बोल रहे हैं कि कॉंग्रेस को तो 95 के तरीब सीटे मिलेगी और बोल रहे हैं कि जो हंग एसेंबली आएगी और पूरी बात अभी ये चल रही है कि JBS से सब लोगों ने बात करना शुरू कर दिया है अब देखी कल के इलेक्शन में रिजल्ट में क्या होता है मैं नहीं बोलना चाहता हूं मैं दो चीज़ बोलना चाहता हूं देश की जनता के लिए वो समझने की बात है कि या तो ओपिनियन पॉल में मेनिपुलेट किये गए थे या फिर एग्जित पॉल मेनिपुलेट किये गए और या फिर जो कल आने वाला है वो एक्जिट पॉल और ओपीनियन पॉल को अलग करके कुछ आने वाला है जिसके की कोई उम्मीद नहीं कर सकता तो वो जो रिजल्ट है उसको लेकर काफी शंका हमको हो सकती है कि यह ऐसे कैसे हो सकता है हम अभी भी यह मान के चल रहे हैं कि कॉंग्रेस को और ओल लीड मिलना चाहिए अगर पिछली बार भाजब को 104 सीटे मिली थी और इस बार इतनी जबर्दस एंटे इंकमबेंसी थी सरकार के खिलाफ तो हमको मानने का कोई कारण नहीं है कि इस बार भाजब को कॉंग्रेस से ज़्यादा सीटे मिल जाएं दूसरा यह कि जो एक बात कह रहे हैं सारे लोग कह रहे हैं कि जेडी एस किंग मेकर हो जाएगा तो जेडी एस किंग मेकर होने का मतलब है कि जेडी एस को पिछली बार जितनी सीटे मिली थी 29 सीटे मिली थी पिछली बार जेडी एस को तो वो सीटें तो इसका मतलब है कि जेडी एस की ताकत कम नहीं हो रही है जेडी एस को उतने ही सीटे मिल रही है जबकि जितने ओपीनियन पोल और एग्जिक पोल आए जो लोग फिल्ड में गए उन्होंने जाकर देखा कि जेडी एस का इंपेक्ट काफी कम हो गया है हम को ये चीज़ समझ में नहीं आते हैं ये पूरा का पूरा जो गणित है कि कल मदगन्ना हो रही है और जेडी एस के नेता सिंगापूर चले जाते हैं गोमने के लिए कुनार सामी सिंगापूर चले जाते हैं फिर वहां से आने वाले होते हैं पिर जेडीएस के लोग बोलते हैं कि दोनों पारिटी के लोग हमारे टच में हैं सरकार बनाने के लिए और दोनों पारिटी के लोग कहते हैं कि हम तो टच में नहीं है यह जो पूरा गणी चल रहा है करनाटक को लेकर यह बहुत ज्यादा मतलब में रिपीट करता हूं कि ओपीनियन पॉल, एग्जिट पॉल और जो आज चर्चा चल रही है, सटा बजार में जो चल रही है, करनाटक में जो चल रही है, मीडिया में जो चल रही है, हन्ग असेंबली को लेकर, तीनों में कांटाडिक्शन है, ये कांटाडिक्शन क्या है, ये समझने की बात है, क् कि अब जो रिजल्ट आने वाले हैं उसको लेकर कोई बात ऐसी है जो जनता को जिसको पता नहीं है और इंटी इंकम बेंसी मानलो नहीं थी वहाँ फिर भी ये भाजब को अगर ज्यादा सीटे मिल रही है तो उसका क्या कारण हो सकता है तो ये बहाँ एक जो सारी चीजें जो संदे के दाएरे में आ गई है अभी तुम्हें इतने ही क्या सकता है अभी दूसरे इहमांचु भाई को सुनना जरूरी है कि वह क्या बुलते है ओके मायूर भाई जे कॉंट्राडिक्शन नी बात करवा मावी तो आउती काले शुए हुआ शे के बबल अंदा वोटर के कॉंग्रेस पन आब अद्दूच बैकड्रोप माँ चालतू है शे ओपीनियन पोल एक्जीट पोल हवे आगनी रात्र आपने चर्चा करी ये शिए कुमार स्वामी नी पन बात करी के संपर्क मां शे बन्ने पक्षो तो खरे खर आपरसेप्शन छे अथवा तो हजू का आम ये मां ओपीनियन पोल्स पस्ट कही रहू छे के त्री शंकू तरफ वात आगण वदी रही चे जे बे ओपीनियन पोल अत्या रहू कही रहा छे के कॉंग्रेस नी पस्ट बहुमती आवे चे एक्चुली एंटी-इनकमबंसी इस दा फेक्टर इन करनाटका करनाटक मां ये अपिनियुद दा फेक्टर छे अने तिमां दर वक्ते गवर्मेंट जे छे ये रोटेट थती रही चे गवर्मेंट जे चे ये चेंज थती आवी चे अने एक्टले जे हूं त्रॉं मां ओपनाटकोली पॉली आवे चे जनततर पोतानी जे सीट्स पकडिने राखी चे एने को ताना जे स्ट्रॉंग होल्ड्स पकड़ी ने राक्या चे इस ट्रॉंग होल्ड्स अने ए जग्या ओजे छे ए जग्या दर वक्ते त्रिशंकु तरफ वात आगड वधारे छे गत चुटणी मापन आपड़े जोयुतू के जे रिजल्ट आवेया था लगबग भले भाजप आपने वोट वधारे मढ़या था परन्तु बहुमतीन आखड़ा माटे तेव पर शॉट फॉल रहा था जन्तादर में कारणे जन्तादर पोता नी भूदकार माँ देवे गोड़ा समये जे एमनो वोट शेयरतों जेमनी सीट सती ए सीट्स रिगेन करवानों प्रयातना करी जिया रहे कि बीजी तरफ तेमने जे पोतानो स्ट्रॉंग होल्ट बनावी राखे हो चे पचीस्ती त्री सीटों नी वच्चे आ ए ब्लॉक छे कि जे मेजर पार्टी बीजेपी औने कॉंग्रेस ए बेवने बहुमतीना आकड़ा ने अडवाती रोकी रहा हो चे एटले कु गासो करे हो चे कि बन्यों पारिटी ये मारो संपर्क करे हो चे अने हजी सुधी कोई द्रने लेवायो नथी मारू मानूँ छे कि आवक्ते पन त्रिशंकु जेवी परिस्थिती वधू एक वखत सरजाई शके जे कारन के भाजय पेगणी सारी रिते प्रचार करे हो चे कॉ अने बीजी तरफ जनता दर जे चे एक पोतानू बेसिन पकड़ी ने राके चे एटले मारू मानूँ छे के त्रिशंकु नी शक्यता सौथी बदा रे चे इवान्शु भाय हमाँ वोट्षेर नी बार चे के जेडी एस पोतानू गड़ बचावी ने राखे अथ्वा सत्र अडर टका वोट्षेर जे शे पन बिहार जे वाराजी मा बले थोड़ू पर्सेप्शे न अलग से राज्यों बनने अलग से पन गणी चुट्णियों मां आपने जोड़ू हुशे 300 वोट, 500 वोट, 1000 वोट, 1200 वोट आ प्रकार ना जो वोट्षेर मा इतलों फरक न परियो चाता पन स्रीट्स जे कन्वर्ट थाई छे रिजल्ट मां एपन थोड़ू इंट्रेस्टिंग जोड़ू हुशे छेला पांच के साथ वर्समां एसम्बली इलेक्षिन्स मां तो काना टक मां पन्षू हाँ प्रकार नी सिती अत्वा तो जेडी एस हाजू पन एस सिती मां छे जे आज दावो घर्यों के बनने संपर्क करियो हुशे तो कदा आज बेजार आठ नू रिपीटेशन पन आपन आपन ने जुवा मरे स्वरी बेजार आठ नू इमान सुबाइब स्वरी अटार ने बनना सुबाइब आज जवाट चैक एमा जे टीएस चैई दिजगेल जोकर इंद पैक पता होई ना बावन पता है एमा जोकर चैए करना तका वहाँ जे इतना वोट पैटन आपने जोई आड़ा तका नोवधार हो चे वोटर ड़ना राउंड मां गया वरस्ता कंपैरिजन मां आखी जे रमच चे चातिरिस टका वोट शेर बीजेपी पासे गया वरसे हो तो आड़ा तका पासे हो अड़ा तका जेली अश पासे हो तो बाकी नोव आठ तका ये अन्यमा बेचा है लोगतों आ परिस्तिती मां आ 26 तका ये अड़ार ने बीजा 8 तका निरणायक बनसे के सरकार के नी बनसे एकजिट पोल ओपीडियन पोल बदू भुली जाओ तमें जे प्रकारे चुटणी आखी चाहिली छे एमां बहु स्पष्ट पणे देखाई छे के कॉंग्रेस ने बीजेपी वाच्चे जे वोट्शेर मों तफावत चे इवोट्शेर मों तफावत बोट्ती बेटकान हो जे लिए क्यारे क्या स्विंट आई खबर ना पड़े ना तमें जे कि दू इतना उत्तरप्रदेश मां जे परिस्तिती सर्जानी थी सब्सक्राइब के 100, 200, 300, 400 मते सीटो जिती गई उतरप्रदेश मां भारती जनता पाटी यही समभावन करना तका मां शक्याच छे अने यह एकला माटे शक्याच्याच है कारण के जे परकान नु राजकारन में जे धुवी करण की छे छेली लिनिटे इध धुवी करण की च वोट साखा बहु पोलराईस थाहिया चे, कोस्टल करनादा के वरो मुट्टो हिस्सों अमा जने कई सका रंसे ही तमारे जोवानु आँ से अने बिजी तरफ तमें जोओ तो जे अर्बन अने रूलर वच्चे नी जे आखी जे जने कई सका के वोट शेर नी गवच्चे इमा अ अजने कई सका रंसे ही जोवाना थी मेड़ो जेक्नों रूलर नो जोवान भाईड हो ज तो जोवान ने तक पर अर्बन ने तच कर तो मुद्धो कियो हो तो आईडेली तमे जोवा जायो तो जे कॉंग्रे से उठाएं वो बजरंदरवानों के बजरंदर ऊपर हमें बैं ल जे विजेंटाइन से ने माझे बदी समस्या अधर जाती मुटा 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 बागया यह तू दून रूलर वोट्स चे नी समस्या मोंगवारी नियती ता मैं समझो बन रूलर वोट्स वदारे पड़ता निकड़ा छे आपर इस थिप्टी माँ जो फ्लक्स बिल्टप था से आखू तो जे श्रमणगर साहिबे वाद केरी विजा अपना जे पैनलिस्ट चे अमने मैं उर्भाय जे वाद केरी नहुए आवस्तू साथे सह माच्चू के त्रीशंकू तरफ जही रही हूँचे अने माँ JDS चे इनिर्णायत बंग से अने कदाच 100-200 सीट ए एक सो तेर नी जे तमारे रिक्वाइर्मेंट चे सरकार बनावा माटे इक सो तेर नो आकडों बीजेपी पार करी सके चे नहीं जो वानूरे से अने वोटर टर्नराउं जो पॉइंट अड़ो टको वोटर टर्नराउं नुभीदू चे एले क्या पक्षना वोटर्स मोबिलाइस त्यांचे अने केमें बत पढ़ा चे इत हो अरे के अगरू रह से इक आले मने लागेचे अगी अर्वागेशो तीमा अगी अर्वागेशो तीमा ट्रेंट बीट अ जासे यहारे मनना गेचे क्लारीटी आउसे विजू के हूं जे रीतना स्टडी करू चू बारतिये जनता पार्टी ने अटियारे करना टका खोबो पोसाई में इतला मानना के ना ब्ये कारणों चे एक कारण के GST मा जे करना टकानों हिस्सों चे कंपैलिटिवली महारास्ट पची सारो हो बोटो हिस्सों चेले तम्हें रूपिया नी गणतरिये चालो तो GST मा करना टकानों हिस्सों सारो हो चेले का क्या आईटी नी नी जे पधी कंपनीज ने जे काई छे रीतना टेक वेंचर्श ने स्टार्ट अबदू जे आवी रही रही उचे एमा एक करना टका ऊपर जे कोई सता पक्ष्ण नो जे इजारो चे के राजकरी ने बेठा चे के सता रूड चे बले चालीस चाका कमिशन वारी वारी वाद कॉंगरे से चगाई भी बदू ही कही रूँ पड़ी जातू नहीं करे एक को सेल हाई ती कारन के येना माटे नो एक बोव प्लें छे अने लॉट ओफ कॉमर्स इंवर्ड अपार्ट फर्म पॉलिटिक्स आएक वस्तू तम्हे समझ जो बिजू के आ चुटनी मां करन के खड़गे नी आखी जे रनम हीती चे आना उपर फी नकी था से के राष्टी चुटनीयों मां खड़गे केटलू 2024 मां सुन करी अने खासकरी में सदन स्टेट्स मां आ चुटनी ना परिणावोनी बहु बोटी चाहा हो से एक आधामी 2024 मां केवर इतना पहना प्थाई चे बिजू के खड़गे मांते आ निर्वाय चुटनी चे के आगयार नी कॉंग्रेस नी रनम हीती चुटनी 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 चु जैने के ने के प्रेफरेंस अथ्वा प्रेफरेड पार्टी जैने इतना मुद्धा उठाई वाचे इमा जैने वह आद करूच त्याना पत्रगारों साते त्याना लोकल ये लोकों चेनी साते गुजरादी ओ घणा बजा चे त्या बैंगलोर माने आई आई-टी कंपनी बा काना चे के का कॉंग्रेसे तक्कर पुरे-पुरी आप पनो प्रयातना के रोचे पना वे वे एट एन वाच के कही बीशामा काले बद्धू जाई चे पन त्री शंकुनी संभावना एज जर्नलिस जै ट्रैक करे चे बिजनस अने पॉलिटिक सी रिप्ना हूं जोई चू के त्री शंकुनी संभावना जे अने मा जे जेडियेस इस दा प्रैकिन दा जोकर एटले थी फर्वावया आगया जे कोई पड़ा आवे अल्टीमेट ली आओ पर से अपनी बास एक एक मिनिट नो समय त्राणे माटे बच्चियों शे चलो राउन अब दर्व साब आप शे शुरुवात करते हैं जेडियेस का तो अनुबवव ठीक नहीं रहा लंबी चली नहीं सरकार पिछली बार तूटी जेडियेस पी कॉंग्रेस पी तो इस बार अगर दोने ही कि देखिए वो कुमार स्वामी ने कहा है कि हमने तैर तो कर लिया है कि किसके साथ जाना है पर हम अभी डिस्क्लोज नहीं करें कि वो ब्लेक मेल करना चाहते हैं यह जो करनाटक का पूरा मामला है बड़ा अन्फॉर्चुनेट है कि एक तीसरी पार्टी जो है वो एक ना शिंदे टाइप महां काम होने वाला है करनाटक में वो आप देखना में चीज बोलना चाहता हूं कि कि एक तो चीज़े में बोलना चाहता हूं कि जो बंबभी साहब आज बड़े उस्साहित नजर आ रहे हैं इसरी ऑफुल टुडे उन्होंने क्या कहा वो समझने के बाद उन्होंने का कि यूपी में जब इलेक्शन हो गया तब जितने एग्जिट पोल थे उन्होंने बीज को 80 सीट मिलेगी और कॉंग्रेस को 107 सीट मिलेगी ऐसा करके बोंबभी कह रहे हैं पर रिजल्ट पूरा उल्टा हो गया बोंबभी यह बताना चाहते हैं कि देखिए एक्जिट पोल पर भरोसा मत करिए बीजेपी जो बोल रही है उस पर भरोसा करिए इसका मतलब यह है ब इजेपी के सारे नेता बहुत कॉंफिडेंट हैं पहले दिन से कि इलेक्शन में उनको ही बहुमत मिलने वाला है यह बड़ा रहस्य का मामला है कि यह कैसे इतना कॉंफिडेंस कैसे आ गया उनको कि इतनी इंकम्बेंसी होकर इतने ज्यादा एड़र्स रीजन्स के बाद भी पिछली बार भी 104 सीटें मिली उनको डिफ्रेक्शन करवाना पड़ा सरकार बनाने के लिए उसके बाद भी अब वो कह रहे हैं अभी कल इलेक्शन है कल काउंटिंग है और आज वो इतने कॉंफिडेंस दिख रहे हैं और कल एक बीजेपी के नेता की गाड़ी से एवियम पर दिखता है यह पूरा का पूरा मामला थोड़ा सा जनता के समझ में नहीं आ रहा है आवाज मेरी डिले पहुंच रही आप तक माफी चाहूंगा गर्ग साथ पर महुं भाई जता जता एक फाइनल कोमेंट आपना तरब थी क्या रहस्य वाड़ी वात अत्वा तो बली तो शेज पन साथे साथे जुकाओ कई तरफ जेडियेस नो जो हंग एसेंबली जेवी सिच्वेशन उभी थाए आउती काले जेडियेस इटले के एनी पासे जो नेगोसियेशन पावर आउसे तो बट अफकोस ते पोतानी पार्टी ने मजबूत करवा माटे जे साथी बेस्ट रस्तो चे ते अजमाऊ शे अने एमा शक्यता एज देखाई रही छे के गत समय ते हों कॉंग्रेस साथे गया आता किमके अत्यारे तमें महराष्टर नी बात करो बीजा कोई पन स्टेट नी बात करो दरेक स्टेट नी अंदर पार्टी ओ जपाटा भेर तुटी रही छे अने धारा सब्यों जाने के भाजप मा जवानी होड लागी छे इटले नानी पार्टी ओनू तो आधनी तारिक मा गजूज ना थी के ते भाजप सामें टक्कर जीली सकेट ले मारूए वो मानूँ छे के जेडी एस पासे कहीं बहुँ वधारे विकल्पो ना थी इमान्शु भाई फाइनल कोमेंट एक सवा मेंट जेटलो समय शे ओडियो डिले पहुंची रहो होशे कई तरह प्रेशे जुकाओ जेडी एस नो जो हंग एसेम्बली बनी झाल आई थिंग टेकनिकल इश्यू छे पन वाद करी के किंग मेकर नी भूमिका मा जो जेडी एस हंग एसेम्बली बने तो आउतिकाले जे पांच वरस पहला पोलिटिकल ड्रामा कानाटक मा जुआ मर्यो तो कदा जेज प्रकार नी स्थिती तो आउतिकल इश्यू है लेकिन तीनों खास महमान ने जो कहा गर्ग साब आपने भी के काले जो हंग एसेम्बली बने तो जेडी एसे कहिऊ के बनने पक्षतर्प थी ओफर शे तो आउतिकाले एग्जेट जे पोल शे एग्जेट केतला साच आपड़े शे ने बिजी बात के मैजोरीटी मरे शे के नहीं कोई पक्ष ने इंक्लूडिंग कॉंग्रेस के परशी बीजेपी नहीं मरे कोई ने तो कॉना टक नू ना टक बो लांबा समय सुदी पांच वरस पहलाना अध्याई नीजे चालतू रहे शे आउतिकाले दीबस बर आंठ बागया थी मरेथन कवरे जी एस टीबी पर पाण के कॉना टक नू